Click on subscribe button, press on bell icon.
Hello friends, दोस्तों यह हमारे tutorial का फर्स्ट वीडियो है। इस वीडियो सीरीज़ के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से कोडिंग स्टार्ट कर सकते हो .NET के ऊपर। तो हम इसके अंदर .NET यूज़ करेंगे और हमारा जो एडिटर रहेगा वो रहेगा visual studio 2022 और हम इसमें .NET framework 6.0 use करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, इसमें मैं आपको पूरा ए से लेकर जेड तक सारा गाइड करूंगा। और फ्रेंड्स लॉगिन का मेथड क्या होता है, किस तरीके से हम लॉगिन यूज़ करते हैं, मल्टीपल डेटाबेसेस के साथ कैसे काम करते हैं, जैसे कि मोंगो है, Postgres है या फिर MSSQL है। तो मैं आपको इस वीडियो जो इस वीडियो सीरीज़ के अंदर सारी चीज़ें बताऊँगा। तो फ्रेंड्स यह तो अभी हमारा फर्स्ट वीडियो फर्स्ट वीडियो में मैं आपको इतना ही बताऊंगा कि आप किस तरीके से प्रोजेक्ट को सेटअप कर सकते हो और visual studio को किस तरीके से आप अपने कंप्यूटर में सेटअप कर सकते हो, यानी कि यानी कि एक Development Environment किस तरीके से आप सेटअप करोगे जहाँ पे आप अपनी कोडिंग का जो वर्क है वो स्टार्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको visual studio डाउनलोड करना है 2022, इसका डाउनलोड लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो कम्युनिटी वर्जन आपको इसका डाउनलोड करना है जो कि कम्प्लीटली फ्री अवेलेबल है। अभी फ्रेंड्स हम इसको ओपन करने के बाद इसमें एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। तो फ्रेंड्स ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें सर्च करना है api का। तो आप देख सकते हो सबसे ऊपर आ जाएगा asp.net core web API। Friends यह इसके अंदर आप रेस्टफुल HTTP की जो APIs है वो बना सकते हो, c शार्प हम इसमें यूज़ करेंगे। और फ्रेंड्स यह MVC model के ऊपर चलेगा, मीन्स आप इसके अंदर कंट्रोलर भी बनाओगे, मॉडल भी बनाओगे और व्यूज़ भी बना सकते हो और एस और जो restful APIs है वो भी बना सकते हो। तो दोनों ऑप्शन हमारे पास रहेंगे, बट अभी हम इसमें ओनली api ही बनाएंगे। अब हमें हमारे जो यहाँ पे प्रोजेक्ट का नेम है वो डालना है। प्रोजेक्ट का नेम और सॉल्यूशन नेम हमेशा सेम रहना चाहिए। और प्रोजेक्ट की आप अपनी लोकेशन सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे भी आपको अपने प्रोजेक्ट को सेव करना है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब यह जो स्क्रीन है ये इंपॉर्टेंट स्क्रीन है। इस स्क्रीन के अंदर आपको फ्रेमवर्क सेलेक्ट करना होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फ्रेमवर्क को सिलेक्ट करते हैं। अभी मैं यहाँ पे .NET 6.0 यूज़ कर रखा हूँ क्योंकि लॉन्ग टर्म सपोर्ट है। Friends out of support support यहाँ पे जो फ्रेमवर्क है उसको आपको यूज़ नहीं करना है। अगर आप करोगे तो आपके काफ़ी प्रॉब्लम्स आएंगे डेवलपमेंट के अंदर। तो या तो अपन को 3.1 यूज़ करना है, बट लेटेस्ट में भी 6.0 चल रही है तो हम यहाँ पे 6.0 को ही यूज़ करेंगे। ऑथेंटिकेशन टाइप है, इसको हम यहाँ पे नन रखेंगे क्योंकि हमें कुछ भी प्री इंस्टॉल्ड ऑथेंटिकेशन हमारी एप्लीकेशन में नहीं चाहिए। हम हमारा खुद का ऑथेंटिकेशन बनाएंगे बाद में। तो यहाँ पे नन रहने देता। कॉन्फ़िगर फॉर HTTPS, तो इसको आप टिक कर दीजिए कि हमें HTTPS भी हमारे जो लोकल होस्ट है उसके ऊपर चाहिए। Then friends उसके बाद एक ऑप्शन है यूज़ कंट्रोलर का। Use controller uncheck to use minimal APIs।
इसको हमें यहाँ पे चेक करके रखना है। अगर आपको इसकी डिटेल रीड करनी है तो आई के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे आप डिटेल्स इसकी रीड कर सकते हो, whether to use minimal API instead of controller. और फ्रेंड्स थर्ड है कि एनेबल ओपन api सपोर्ट। यह थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अंदर फ्रेंड्स ऐसा हुआ कि मान लीजिए आप फर्स्ट टाइम api के ऊपर प्रोजेक्ट बना रहे हो या फिर आप पहले भी developer रह चुके बट आपने एमवीसी पर ही काम करा है या अदर पे काम करे हो, api पे आप कभी अभी तक काम नहीं करे, तो फ्रेंड्स api के ऊपर काम करने पे क्या होता है कि आपके पास कोई यूआई नहीं रहती, आपको सारा काम जेसन के थ्रू करना पड़ता है। तो अगर आप ओपन api सपोर्ट रखोगे तो जैसे आपका जो Development Environment है वहाँ पे आपको एक यूआई मिलेगी, उस यूआई के ऊपर आप अपनी एपीआई को डायनामिकली रन कर सकते हो। यानी कि वैसा ऑप्शन नहीं है कि आपको जेसन बनानी है वगैरह कुछ भी ऐसा नहीं करना है, इसमें सारी जेसन बनी बनाई आएंगी, आपके मॉडल के हिसाब से ऑटो जनरेट हो जाती है। तो हमें यहाँ पे जो इसका नाम है फ्रेंड्स स्वैगर, तो स्वैगर हमको यहाँ पे इंस्टॉल रखना है हमारी एप्लीकेशन के Development Environment के अंदर। और अब हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं और हमारी जो एप्लीकेशन है वो बन चुकी है। फ्रेंड्स हमारा फर्स्ट .NET core project है 6.0 के ऊपर। तो अब इसके अंदर कौन-कौन सी फाइल्स हमारे सामने बनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर फ्रेंड्स सबसे पहले जो है एक कंट्रोलर आप देख सकते हो, एक program dot C S file है, एक weather forecast dot C S file है। कंट्रोलर में हमारा वेदर फोरकास्ट कंट्रोलर पड़ा है, एक प्रॉपर्टीज़ की फाइल है, एक डिपेंडेंसीज है। फ्रेंड्स डिपेंडेंसीज काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर मान लीजिए आप मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, प्रोजेक्ट्स के ऊपर एक साथ काम कर रहे हो, आपका बिजनेस लॉजिक का प्रोजेक्ट अलग है, डेटा का प्रोजेक्ट अलग है, तो उनका रेफरेंस डिपेंडेंसीज के अंदर ही आता है। और जो स्वैगर है, स्वैगर भी आप इंस्टॉल करते हो तो उसका नुगेट पैकेज से हम उसको इंस्टॉल करते हैं जो भी डिपेंडेंसी के अंदर आता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको मैं प्रैक्टिकली आपको बाद में बताऊंगा कि आप किस तरीके से डिपेंडेंसीज को यूज़ कर सकते हो। अभी फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे आते हैं प्रॉपर्टीज़ के अंदर, और डिपेंडेंसीज का ये मैंने आपको बता दिया। अभी फ्रेंड्स प्रॉपर्टीज़ के अंदर आप देख सकते हैं एक लॉन्च सेटिंग डॉट जेसन करके फाइल है। इस फाइल में आप अपने जो एस एस एल पोर्ट है उसको डिफाइन कर सकते हो, एप्लीकेशन का जो लोकल होस्ट है उसका आप यहाँ पे पोर्ट डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे Development Environment, Environment आपके प्रोजेक्ट का रहेगा, लॉन्च यूआरएल अभी स्वैगर रहेगा। तो आप सारी चीज़ें यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट की सेटअप कर सकते हो स्टार्टिंग की। अब फ्रेंड्स उसके बाद एक कंट्रोलर जो, जो कि हमारे सामने बना बनाया आया है, ये प्री इंस्टॉल्ड कंट्रोलर है, इसको हमें यूज़ नहीं करना है, हम हमारा खुद का अलग कंट्रोलर बनाएंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे program dot C S file, अगर आपने .NET कोर 3.1 पे काम करा है तो आप देख सकते हो कि वहाँ पे, अ, startup dot C S file चलती थी, but friends dot, uh, six point zero version के अंदर स्टार्टअप फाइल को रिमूव कर दिया है क्योंकि स्टार्टअप की कोई ज़रूरत नहीं है। स्टार्टअप और program dot C S file एक ही फाइल में मेंटेन हो सकती है, तो उन्होंने एक ही फाइल में इसको मेंटेन कर दिया। इसका नाम है प्रोग्राम डॉट सी एस। यहाँ पे आप अपनी पाइपलाइन भी मैनेज कर सकते हो और यहीं पे आप अपनी जो कंट्रोलर्स है, रेपोजिटरीज है, उनकी सर्विसेज को भी मैनेज कर सकते हो।
और यहीं से आप अपने एप्लीकेशन का जो ऑथेंटिकेशन ऑथोराइजेशन है, सारी चीज़ें एक जगह से यहाँ पे मैनेज कर सकते हो। तो आपको स्टार्टअप फाइल को मैनेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यह काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट है .net 6 के अंदर। ये आपको 5 में नहीं मिलेगा, ना ही 3.1 में मिलेगा। तो इसलिए हमने यहाँ पे web api का जो हमारा प्रोजेक्ट है उसके लिए 6.0 वर्जन को यूज़ करा है कि हम सारा काम लेटेस्ट पे करें और किस तरीके से अभी जो नए नए नुगट्स हैं, नए नए इसकी जो सर्विस है वो किस तरीके से काम कर रही है, वो सारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और एक प्रोजेक्ट को मल्टीपल डेटाबेसेस के साथ किस तरीके से कनेक्ट करके काम किया जाता है वो भी मैं सारी चीज़ें आपको आने वाली जो वीडियोज़ होंगे उनमें बताऊंगा। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक भी कीजिए। Thank you friends.